आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी ना कभी महिलाओं को ये चीज़ फीलिंग ज़रूर आती है, उनके मन में क्वेश्चन ज़रूर आता है कि उनको पीरियड्स के दौरान पे क्लॉट्स क्यों निकलते हैं। क्लॉट्स बड़े और छोटे मिलाकर के कैसे भी हो सकते हैं, उनकी साइजेस ज़्यादा भी हो सकती हैं, कम भी हो सकती हैं, या कई बार उनके क्लॉट्स ज़्यादा भी निकल सकते हैं, कम भी निकल सकते हैं। यानी कि सभी महिलाओं को कभी ना कभी क्लॉट्स की समस्या रही है। उनको लगता है कि क्लॉट्स आखिर क्यों होते हैं, ये पीरियड्स के दौरान क्यों निकलते हैं। तो आज मैं आपको क्लॉट्स के बारे में बताऊंगी और कुछ ऐसे क्लॉट्स भी होते हैं जो कि आपके लिए अनयूजुअल हैं और उस टाइम पे आपको डॉक्टरी सलाह ज़रूर लेने की ज़रूरत है, क्योंकि ये आगे चल के कोई बीमारी के भी संकेत हो सकते हैं। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल twins my world पे बहुत बहुत स्वागत है। अगर सिर्फ और सिर्फ क्लॉट्स की बात की जाए तो ये क्लॉट्स और कुछ भी नहीं है, आपके जो यूट्रस की लाइनिंग होती है, उसके जो टिश्यूज़ होते हैं, उसी का टूट टूट कर निकलना होता है। जो ये यूट्रस में लाइनिंग बन रही होती है, आपकी pregnancy के लिए आपकी बॉडी आपको प्रिपेयर कर रही होती है, उस टाइम पे आपके यूट्रस के चारों तरफ उसकी एक लाइनिंग, एक परत बन रही होती है जो कि आपकी pregnancy के लिए रेडी होती है। लेकिन अगर अनफॉर्चुनेटली अगर जो मेल के सेल हैं वो अवेलेबल नहीं होते हैं तो पीरियड्स आपका आ जाता है और जो जो अंडा है जो रिलीज़ हुआ था ओव्यूलेशन के टाइम पे, वो सारे टिश्यूज़ के साथ ही साथ या फिर उसका डिस्कार्ड कहना कर सकते हैं कि उसको menstruation फ्लो के रूप में वो डिस्कार्ड हो जाता है। तो ये जो नॉर्मल प्रक्रिया है कि आपकी ये जो यूट्रस की लाइनिंग है ये टूट टूट कर गिरती है और अगले साइकिल के लिए आपकी बॉडी रिफ्रेश हो जाती है। तो आपकी यूट्रस की पूरी अच्छी तरह से क्लीनिंग भी हो जाती है आपके नेक्स्ट साइकिल के लिए, और जब ओव्यूलेशन होता है, ओव्यूलेशन के बाद आपकी पूरी बॉडी ये परत बनाने के लिए फिर से अगले साइकिल के लिए जुट जाती है। लेकिन जैसे ही menstruation आती है उस टाइम पे आपको सिर्फ और सिर्फ ब्लीडिंग ही नहीं होती है, बल्कि जो टिश्यूज़ होते हैं वो धीरे धीरे करके टूट टूट कर गिरना शुरू हो जाते हैं। वो टूटते हैं तभी जाके आपको क्लॉट्स निकलता है। तो कुछ क्लॉट्स बड़े होते हैं, कुछ क्लॉट्स छोटे होते हैं, कुछ क्लॉट्स बहुत ही महीन भी होते हैं और कुछ क्लॉट ऐसे होते हैं जो कि काफ़ी बड़े होते हैं। तो आपको कैसे समझ पाएंगे कि ये क्लॉट्स बिल्कुल नॉर्मल है? तो अगर आपको किशमिश के दाने के बराबर या थोड़ा उससे बड़ा, अगर अंगूर के दाने के बराबर अगर क्लॉट निकलता है आपके पीरियड साइकिल में, तो इसको आप नॉर्मल कंसीडर कर सकते हैं। इसका कलर बिल्कुल डार्क ब्राउन भी हो सकता है, बिल्कुल रेड भी हो सकता है, या फिर आपका उसका कलर थोड़ा सा ब्राउनिश भी हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन कि आपकी पीरियड साइकिल कैसी चलती है। कुछ महिलाएं ऐसी होती हैं जिनकी पीरियड बहुत ही लंबे टाइम पे चलते हैं, उनकी जो पीरियड होते हैं वो काफ़ी टाइम पर यूट्रस में रहने के वजह से वो ऑक्सीडाइज हो जाते हैं, जिसके वजह से उनका जो ये पीरियड होता है बिल्कुल ब्लैक कलर का या फिर बिल्कुल एकदम ऑक्सीडाइज या फिर कह सकते हैं जंग जैसा ब्राउन कलर का अगर आता है, तो इसका मतलब कि काफ़ी समय से आपके यूट्रस में वो ब्लड रहा हुआ है, उसकी वजह से उसका कलर इस तरह का हो गया है। लेकिन नॉर्मल केसेस में ये जो क्लॉट्स होते हैं वो रेड कलर के या डार्क ब्राउन कलर के या फिर बिल्कुल एकदम आप कह सकते हैं कि डीप मरून कलर के होते हैं, जिसको हम लोग नॉर्मल कंसीडर करते हैं।
अगर आपकी पीरियड साइकिल तीन से पाँच दिन की चलती है तो उसको आप पूरी तरह से नॉर्मल कंसीडर करेंगे और 80 80 एमएल तक का जो ब्लड होता है, यानी कि तीन से चार चम्मच जो ब्लड होता है वो अगर आपका रिलीज होता है पूरे menstruation के टाइम पे, तो वो भी आप इसको नॉर्मल कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको पीरियड साइकिल आठ दिन दस दिन चल रही है या फिर बिल्कुल एक से डेढ़ दिन अगर पीरियड आ रहे हैं तो उसको आप नॉर्मल बिल्कुल भी कंसिडर ना करें, क्योंकि ये किसी बीमारी का संकेत हो सकता है। अब कुछ महिलाओं को ये भी प्रॉब्लम होती है कि उनके जो Clot का साइज होता है वो बड़ा बड़ा होता है। उसके Clot के अगर आकार की बात की जाए तो आकार काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है। कुछ महिलाओं को बिल्कुल रुके हुए पीरियड आते हैं और जब उनको खुल करके पीरियड आता है तो बड़े बड़े से clots आते हैं। तो ये clots कई बार मिसकैरेजेस के भी कारण होते हैं। उनको ऐसा समझ में नहीं आता है कि ये Clot इतना बड़ा क्यों है, लेकिन हो सकता है कि उनका मिस्ड एबॉर्शन हो, उनका मिसकैरेज हो, जिसकी वजह से भी ये बड़े बड़े Clot आते हैं। तो ऐसे केस में आप अपने गायनेकोलॉजिस्ट से ज़रूर मिलें, वो आपको डीप इसके बारे में बताएंगी कि अगर आपकी pregnancy ठहरी थी और उसके बाद वो डिस्कार्ड हो गई है तब भी आपको बहुत बड़े Clot आते हैं। या तो अगर आपको कुछ बीमारी चल रही है, अगर आपको एंडोमेट्रियम के कुछ अगर आपको बीमारी चल रही है, Endometriosis की अगर बीमारी है, उस टाइम पे भी आपको बड़े बड़े clots दिखाई देते हैं। तो ऐसे केस में अपने डॉक्टर से संपर्क करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि अगर ये Clot Clot बिल्कुल नॉर्मल है, किशमिश के दाने के बराबर है, अंगूर के दाने के बराबर है, तो आप इसको नॉर्मल कंसिडर करें। लेकिन अगर बड़े बड़े से Clot हैं और बिल्कुल अनयूजुअल सी फाउल स्मेल भी आ रही है और काफ़ी ज़्यादा थक्के के साथ अगर आपको बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग जा रही है तो अपने गायनेकोलॉजिस्ट से ज़रूर मिले, क्योंकि इससे आपका ब्लड लॉस बहुत ज़्यादा हो सकता है। ब्लड लॉस अगर बहुत ज़्यादा होगा तो शरीर में आयरन की कमी हो जाएगी और उस टाइम पे आपके शरीर में काफ़ी ज़्यादा कमजोरी भी आ सकती है। लेकिन अगर ये मिसकैरेज है जैसे मैंने आपको बताया तो आपको ज़रूर से ज़रूर डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए, क्योंकि इनकेस अगर ये मिस्ड अबॉर्शन है तो आपको अच्छी तरह से क्लीनिंग ज़रूर करानी चाहिए, ताकि कुछ ना कुछ अगर पार्टिकल आपके यूट्रस में रह जाता है तो बाद में चल के ये इन्फेक्शन का रूप ना ले ले। तो इस तरह की सावधानी से आपको बचना चाहिए और इमीडिएटली अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना बिल्कुल ना भूलें। हालांकि मेनली अगर इस Clot की बात की जाए तो नॉर्मली प्यूबर्टी से लेके मेनोपॉज आने तक हर महिला को Clot ज़रूर निकलती है, क्योंकि ये प्रकृति द्वारा तय होती है। जितने भी यूट्रस की एक्स्ट्रा लाइनिंग होती है जो कि pregnancy के लिए रेडी होती है, वो जब pregnancy नहीं उनकी ठहरती है तब वो clots के रूप में बाहर आती है। लेकिन अगर बड़े Clot हैं तो आपको दिखाना अनिवार्य बनता है। होपफुली इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें। मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक का जो मेरा पेज है उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World.